मूवी की शुरुआत में हम दो आदमी को देखते हैं जो कि सरप्राइज नाम के इस घाटी में सांपों की तस्करी करने के लिए इनका शिकार कर रहे होते हैं। इनमें से एक आदमी सांपों से बहुत डर रहा होता है, जिसके कारण लाओमा नाम का ये आदमी उसे जानबूझकर डरा रहा होता है। तभी इन्हें झाड़ियों में कोई चीज दिखाई देती है, लेकिन ये लोग उसे नजरअंदाज कर देते हैं और आपस में बात करने लगते हैं। जिसके बाद यहाँ एक बहुत बड़ा दो मुंह वाला अजगर सांप आता है और पलक झपकते इस आदमी को निगल जाता है। जब लाओमा अपने साथी को पीछे मुड़कर देखता है तो वो नहीं होता है और फिर अचानक ऊपर से उस आदमी की लाश नीचे गिरती है, जिसे देखकर लाओमा बहुत डर जाता है और तभी वो दो मुंह वाला अजगर उसे भी निगल जाता है। जिसके बाद हमें रात के समय एक ट्रेन का सीन दिखाया जाता है, जिसमें बहुत सारे लोगों के साथ आर्मी का एक ग्रुप भी सफर कर रहे होते हैं। यहीं पर हम इन सभी सोल्जर के चीफ साओयांग को देखते हैं, जो कि मिस जिंगलेन नाम की इस लड़की से शादी करने वाला होता है, इसलिए वो उसके साथ उसके गाँव जा रहा होता है। हालांकि जिंगलेन को साओयांग पसंद नहीं होता है। इसी बीच साओयांग के ऊपर एक सांप चढ़ जाता है और वो बस उसे काटने वाला होता है, लेकिन तभी यहाँ मूसिंग नाम का ये आदमी आता है और सांप को झट से पकड़ लेता है, क्योंकि मूसिंग सांप को पकड़ने में बहुत एक्सपर्ट होता है। मगर अभी तक खतरा टला नहीं होता है, क्योंकि अचानक ट्रेन किसी कारण से रुक जाती है और उसके छत धीरे धीरे नीचे दबने लगती है, जिसे देखकर सभी लोग डर जाते हैं। एक औरत खिड़की से बाहर अपने सर निकालकर झांकने लगती है, लेकिन पलक झपकते उसे कोई चीज ले जाती है और खिड़की खून से लथपथ हो जाती है, जिसे देखकर सभी लोगों में डर का माहौल बन जाता है। और अब ट्रेन में बहुत सारे छोटे-छोटे सांप आ जाते हैं और लोगों पर हमला करने लगते हैं। इनसे बचने के लिए कुछ लोग ट्रेन के बाहर जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन बाहर और भी ज्यादा सांप होते हैं। अब ट्रेन में बहुत अफरा तफरी मच जाती है, लेकिन मूसिंग सांप के बारे में बहुत कुछ जानता था, इसलिए वो सभी लोगों को लहसुन चबाकर उगलने को कहता है। लहसुन की गमक से सभी सांप पीछे होने लगते हैं, लेकिन फिर ट्रेन के इस डब्बे के दरवाजे को तोड़कर वही दो मुंह वाला अजगर अंदर आ जाता है, जिसे देखकर मूसिंग सभी लोगों की जान बचाने के लिए उन्हें ट्रेन के दूसरे डब्बे में ले जाने लगता है और सभी लोगों के साथ मिलकर दरवाजे को ब्लॉक करने के लिए भारी भरकम सामान रखने लगता है। इधर ये खतरनाक अजगर बहुत गुस्से से इनके दरवाजे को तोड़ने लगता है, जिसके चलते मूसिंग सभी को ट्रेन के ऊपर चढ़ने को कहता है और खुद साओयांग और उसके सोल्जर की मदद से पानी से सांप को रोकने लगता है। मगर कुछ देर में पानी खत्म हो जाती है, जिसकी वजह से बचे कुछ लोग ट्रेन के ऊपर चढ़कर इंजन की तरफ भागने लगते हैं। लेकिन अब वो दो मुंह वाला अजगर ट्रेन के ऊपर भी चढ़ जाता है और धीरे धीरे सभी को मारने लगता है। मूसेंग, जिंगलेन, साओयांग और कुछ लोग सांपों से बचते हुए पहाड़ की तरफ भागने लगते हैं और सूखे घासों में शराब छिड़ककर उसमें आग जला देते हैं। अब इनके साथ बहुत कम लोग बचे होते हैं, जिसमें से कुछ लोग को सांपों ने काट लिया होता है और वो बहुत बुरी तरह से जख्मी होते हैं। इसलिए मूसिंग सभी को उसके गांव जाने को कहता है, क्योंकि उसके घर में सांपों के काटने से बचने की दवा है। जब साओयांग मूसिंग की ये बात सुनता है तो वो बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाता है, क्योंकि उसे लगता है कि मूसिंग ही है जो ट्रेन में सांपों को बुलाया था और वह अब अपने दवाई को बेचकर पैसे कमाना चाहता है। लेकिन मूसिंग साओयांग की बात सुनकर अनसुना करके खुद अपने छोटे भाई के साथ गांव की तरफ जाने लगता है। लेकिन यहाँ हमें पता चलता है कि मूसिंग और जिंगलेन बचपन के दोस्त हैं, इसलिए वो मूसिंग के साथ जाने लगती है, जिसके कारण साओयांग और सभी लोग उसके गांव आ जाते हैं। इधर गांव की हालत बहुत ज्यादा खराब होती है। मूसिंग ये देखकर भागते हुए पुराने मंदिर जाता है और अपनी माँ को सही सलामत देखकर उसे थोड़ी सी राहत मिलती है।
अब जिंगलेन भी बहुत सालों के बाद डॉक्टरी की पढ़ाई करने के बाद अपने पापा से मिलती है। उसके पापा से पूछने से सभी को पता चलता है कि कल रात को यहाँ भी सांपों ने हमला किया था और बहुत लोगों को सांपों ने काटकर जख्मी कर दिया होता है और इनके जहर को काटने वाली दवा भी काम नहीं कर रही होती है। जिसके कारण मूसिंग सभी लोगों को नागफूल के बारे में बताता है कि नागफूल ही है जो सभी लोगों की जान बचा सकता है। लेकिन ये फूल सिर्फ़ सरप्राइज़ घाटी में उगती है, जिसे वहाँ से लाना खतरों से भरा हुआ है। अब मूसिंग के साथ जिंगलेन, साओयांग और बाकी के कुछ लोग नागफूल की खोज में निकल जाते हैं और धीरे धीरे ये लोग मैप के अनुसार आगे बढ़ने लगते हैं। जहाँ रास्ते में इन्हें एक नदी को पार करना होता है और ये लोग बाँस के राफ्ट बनाकर नदी को पार करने लगते हैं, लेकिन साओयांग ने रास्ते में बहुत शराब पी ली थी, जिसके कारण वो राफ्ट में से नदी में टॉयलेट करने लगता है। इसी समय उसे नदी में एक बड़ा एनाकोंडा दिखता है, जिसे देखकर वो बहुत ज़्यादा डर जाता है और पानी में गिर जाता है। एनाकोंडा साओयांग पर हमला करता उससे पहले वो राफ्ट में चढ़ जाता है। इसी वक्त दूसरे राफ्ट में से एक लड़के को वो एनाकोंडा दिखता है, जिसके कारण वो अपने नोकीले औज़ार से उसे मारने की कोशिश करने लगता है। लेकिन गलती से वो अपने राफ्ट में बंधे हुए रस्सी को काट देता है, जिससे राफ्ट टूट जाती है और सभी लोग पानी में गिर जाते हैं। यहीं एजी नाम की इस औरत को वो एनाकोंडा नदी में दिख जाती है और वो अपने तीर चलाकर उसे भगाने की कोशिश करती है और बाकी के सभी लोग दूसरे राफ्ट में चढ़ जाते हैं। मगर अब साओयांग नशे की हालत में नदी में बम फेंकने की कोशिश करता है, लेकिन गलती से वो बम वहीं राफ्ट में गिर जाती है और सभी लोग जान बचाकर नदी में कूद जाते हैं और किनारे आ जाते हैं। जिसके बाद ये लोग किसी तरह सांपों से बचते हुए आगे बढ़ते हैं और ब्लैक विडो नाम के मकड़ियों के इलाके में आ जाते हैं, जहाँ ये लोग धीरे धीरे बिना आवाज़ किए आगे बढ़ते हैं। लेकिन एक सैनिक डर के कारण गलती से इनके छत्ते पर गोली चला देता है, जिसके कारण सभी मकड़ियाँ बाहर निकलने लगती है और इन पर हमला कर देती है। इनसे बचते हुए ये लोग उसे मारने लगते हैं, लेकिन ये मकड़ियाँ बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है। वो एक आदमी को बहुत बुरी तरह से खून पीकर उसे पूरी तरह से खत्म कर देती है। इन मकड़ियों से बचकर ये लोग किसी तरह वहाँ से नागराज के मंदिर में आ जाते हैं और रात यहीं गुजारने की सोचते हैं। लेकिन जिंगलेन अब अजीब सी हरकत करने लगती है क्योंकि उसकी गर्दन में उन मकड़ियों ने काट लिया होता है। जब मोसेंग जिंगलेन की इस हालत को देखता है तो वो साओयांग को लकड़ी लाने के लिए भेजता है, जिसके बाद जिंगलेन को मिस एजी आयुर्वेदिक औषधि वाले टब में थोड़ी देर रहने को कहती है और वहाँ से चली जाती है। इधर ये लड़का और कुछ लोग जागकर सो रहे लोगों की रक्षा कर रहे होते हैं, मगर जिंगलेन जहाँ होती है उसे कोई आदमी बहुत बुरी नज़र से देख रहा होता है और जानबूझकर उसके टब में एक सांप छोड़ देता है। लेकिन जिंगलेन की आवाज़ सुनकर मूसिंग किसी तरह उस सांप को निकाल लेता है और जब साओयांग मूसिंग को जिंगलेन के साथ देखता है तब वो रोने लगता है और बाहर आकर मूसिंग से लड़ने लगता है। इधर इस लड़के को भूत जैसे किसी चीज़ की परछाई दिखाई देती है और इन लोगों के साथ अजीब अजीब सी चीज़ें होने लगती है। मूसिंग इनकी आवाज़ सुनकर इनके पास आता है। इसी का फ़ायदा उठाते हुए जिंगलेन को कोई वहाँ से ले जाता है, मगर मूसिंग किसी तरह उस जगह पहुँच जाता है और संभलते संभलते आगे बढ़ता है। लेकिन तभी एक बोना आदमी उसे पीछे से एक नोकीली चीज़ से अपने बस में कर लेता है। इसी वक्त यहाँ साओयांग आ जाता है और गन पॉइंट में इस बोने को ले लेता है। फिर मूसिंग जिंगलेन को निकालता है और बोने आदमी से उसका नाम पूछता है कि कौन हो तुम। वो बोना अपना नाम दुखी नाग बताता है।
दुखी नाग सरफराज घाटी के बारे में सब कुछ जानता है, इसलिए मूसेंग उससे मदद लेने की सोचता है। जिसके बाद ये लोग बोने आदमी के पीछे पीछे सरफराज घाटी में आ जाते हैं और इसी बीच हम उस दो मुँह वाले अजगर को देखते हैं जो कि अंदर ही होता है। बोना आदमी यहाँ इन लोगों को संभल कर अंदर जाने को कहता है क्योंकि अंदर बहुत ज़्यादा खतरा होता है। अब ये लोग धीरे धीरे संभल कर अंदर जाते हैं क्योंकि ऊपर खून पीने वाले चमगादड़ सो रहे होते हैं और थोड़ी सी भी आवाज़ करने में वो जाग जाएंगे, इसलिए ये लोग वहाँ से निकलते हैं। लेकिन आगे एक बहुत पुराना पुल होता है जिसे सबसे पहले ये बोना पार करता है, फिर धीरे धीरे करके सभी लोग पार करने लगते हैं। लेकिन पुल में अनबैलेंस होने की वजह से ये बूढ़ा आदमी गिर जाता है, जिससे उसका सारा पैसा नीचे गिर जाता है। फिर किसी तरह ये बूढ़ा आदमी और बाकी के लोग पुल को पार करते हैं, मगर दो सैनिक पुल को पकड़े हुए थे जिसके कारण वो नहीं आ पाते हैं और खून पीने वाले चमगादड़ यहाँ आ जाते हैं और इनको खत्म कर देते हैं, जिसे देखकर साओयांग बहुत रोता है। लेकिन फिर आगे ये लोग दो ग्रुप में बढ़ जाते हैं, एक मूसेंग की और दूसरा इस बोने की। अब ये लोग नागफूल की खोज में निकल जाते हैं और मूसेंग को वो नागफूल मिल जाता है, जिसे देखकर मूसेंग साओयांग को उन बोने आदमी के ग्रुप को बुलाने को कहता है। लेकिन इधर ये बोना आदमी बहुत चालाक होता है, वो सभी को जानबूझकर उस दो मुंह वाले अजगर के पास ले आता है और बाहर निकलने के दरवाजे को बंद कर देता है, जिससे ये लोग बहुत बुरी तरह से फंस जाते हैं और इन पर खतरनाक अजगर हमला करने लगते हैं। लेकिन मिस एजी इस अजगर का बहुत डटकर सामना करती है और किसी तरह बाहर जाने का दरवाजा इस सांप से बना लेती है और इन लोगों को वहां से भेजकर खुद इस सांप से लड़ाई में मर जाती है। इधर मूसेंग नागपुर को तोड़ रहा होता है, लेकिन तभी वो बोना आदमी साओयांग को गन पॉइंट में लेकर यहाँ आता है और मूसेंग को और भी ज्यादा नागफूल तोड़ने को कहता है क्योंकि वो उसे बेचकर अमीर होना चाहता था। अब मूसेंग सारे नागफूल को लेकर नीचे आता है और मूसेंग से ये बोना नागफूल से भरे थैली को ले लेता है, लेकिन तभी यहाँ दो मुंह वाला अजगर आ जाता है और बोने को निकल जाता है, जिससे वह थैली सांपों की खाई में लटक जाती है और जब ये बूढ़ा आदमी उसे लेने जाता है तो वो उस खाई में गिरकर मर जाता है। जिसके बाद मूसेंग उस नागफल को वहां से निकालता है और जिंगलेन और साओयांग के साथ अजगर से बचकर वहां से भागने लगता है। लेकिन साओयांग यहाँ अपने साथियों से बदला लेने के लिए एक बम को लेकर उस अजगर के पास चला जाता है और खुद के साथ अजगर को फोड़ने की कोशिश करता है, मगर वो नाकामयाब हो जाता है और अजगर बच जाता है और खुद मर जाता है। फिर अजगर इन पर हमला करने लगता है, लेकिन अब मूसेंग बहुत बहादुरी से इस अजगर को अपने आप में ही उलझाकर उसे तलवार से काटकर मार देता है। अब यहाँ पर मूसेंग, जिंगलेन और ये लड़का बचता है जो कि बाहर निकलकर लोगों को नई जिंदगी देते हैं। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, इसलिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।